आपको याद होगा कि तेलंगाना का वाइदा कंग्रेस पार्टी ने आपसे किया था और उस वाइदे को कंग्रेस पार्टी ने पूरा किया जो आपने सपना देखा था वो अधूरा रहे गिया केसी आर ने आपसे कहा था कि तेलंगाना का सपना पूरा करेंगे मगर वो तेलंगाना का सपना पूरा नहीं कर पाए उल्टा उन्हें ने ब्रश्टाचार के समरेकोर्ट तोड़ दिये और जितना ब्रश्टाचार यहां आज कल तेलंगाना में हो रहा है शायद बाकी हो रेथ हो शराब हो पूरा पूरा कंट्रोल के सी आर के परिवार के हाथ में हैं उनके रिष्टादारों के हाथ में हमने मेरा आपके साथ राजनेतिक रिष्टा नहीं है मेरा आपके साथ परिवारिक रिष्टा है मुहबत का प्यार का रिष्टा है तो मैं यहां आपको जूटे वाइदे करने नहीं आया हूँ मैं आपको सिरफ यहां सक्चाई बोलने आया हूँ चुनाओ में कॉंग्रेस पार्टी जीतने वाली है चौंग्रे कॉंग्रेस पार्टी की जबर्दस लहर है और जैसे ही हम यहां चुनाओ जीतेंगे हमने जो आपको गैरंटी दी है वो गैरंटी हम पूरी करके आपको देंगे पहली गैरंटी महिलाओं के लिए महलक्ष्मी 2500 रुपे महिलाओं के बैंक अकाउंट में हर महीने 500 रुपे का सिलिंडर और मुफ्त में महिलाओं के लिए बस के टिकित किसानों के लिए 15,000 रुपए प्रतियकर और मजदूरों के लिए 12,000 रुपए प्रतियकर इंडरा उम्मा इंडलू स्कीम पाँच लाख रुपए गरीबों के घर बनाने के लिए मदद ग्रह जोती स्कीम 200 यूनिट हर महीने मुफ्ट में बिजनी और युवा विकासन पाँच लाख रुपए युवाओं को स्कूल और कॉलिज की फिए और कोचिंग फीज के लिए और अंत में बज़ुर्गों के लिए चेयुता चार हजार रुपए हर महीने हमारे बज़ुर्गों को बाईयों और बेहनों एक बहुत जरूरी बात है शायद सबसे जरूरी बात देखिए एक तरफ कंग्रेस पार्टी है और दूसरी तरफ बी आरेस डीजेपी और एम आएम एक साथ खड़े हुए है ये एक दूसरे की मदद करते हैं लोग सबा में मैंने स्वायम देखा जब भी नरेंडर मोदी जी को मदद की जरूरत थी चाहे वो जी एस्टी हो चाहे वो किसान बिल हो बी आरेस ने एक दम नरेंडर मोदी की मदद की आप देखिए मैं बीजेपी से लड़ता हूँ पुरा देश जानता है कि अगर एक आदमी बीजेपी का मुकाबला करता है उनके सामने कड़ा होता है तो उसका नाम राहु गांदी है और ये मेरे लिए राजनेतिक लड़ाई नहीं है ये मेरे खून के लड़ाई है बीएने के लड़ाई है अब देखिए मेरे उपर बीजेपी ने 25 केस लगा रखे है जहां भी उनको मौका मिलता है निया केस लगा देते हैं क्योंकि वो जानते है कि राहुल गांदी उनके साथ कॉम्प्रोमाईज नहीं कर सकता है और नहीं करेगा राहुल गांदी उनके खिलाफ उनकी आइडियोलिजी के खिलाफ उनकी विचारदारा के खिलाफ लड़ी सकता है मेरा घर ले लिया मैंने खुशी से अपना घर दे दिया कहा लेओ लेओ मुझे नहीं चाहिए आपका घर लोग सबा की मेंबर्शिप रद कर दी अब मैं आपसे सवाल पुछना चाहता हूँ मेरे खिलाफ 24 मुकद में मेरा घर चीन लिया मेरी लोग सबा की मेंबर्शिप रद कर दी आपके चीफ मिनिस्टर के खिलाफ नरेंद्र मोदी जी ने कितने केस लगाएं आपके चीफ मिनिस्टर के खिलाफ कितने केस नरेंद्र मोदी ने लगाएं एक भी नहीं ना E.D. उनके पीछे है ना C.B.I. उनके पीछे है ना Income Tax Department उनके पीछे है क्यों? क्योंकि चीफ मिनिस्टर के सी आर B.J.P. की पूरी मदद करते है देखिए आप बता रहे हो बिल्कुल साहिए K.C.R. उनकी मदद करते है और B.J.P. उनकी मदद करते है आप देखिए मेरे उप़र 24 अगर्मन चलता है B.J.P. के सब नेता मेरे उप़र आकर्मन करते है मैं सुबह उखता हू अगर सारे के सारे B.J.P. के नेता मेरे उपर आक्रमन नहीं करते तो मुझे मज़ा नहीं आता मुझे अच्छा नहीं लगता मैं कहता हूँ आज कुछ कमी रह गई थोड़ा और जोड़ उसे मुझे बोलना चाहिए मगर केसियार पे उनके परिवार पे बीजेपे का कोई नेता आक्रमन नहीं करता कोई केस नहीं कोई एगी नहीं कोई इंकम टैक्स नहीं मिले हुए हैं दोलो दूसरी तरफ M.I.M. है आप पता लगाईए जहां भी कॉंवरेश पार्टी बीजेपी से लगती है चाहे हो असाम हो, महराश्टरा हो, राजिस्तान हो वहाँ पे बीजेपी की मदद करने के लिए M.I.M. के लोग हर कंस्टिक्टिवन्सी में अपने नेता करे कर देते अपने कैंडिडेट करे कर देते बाई और बेनो दिल्ली में बीजेपी को हराना है केंगा तलेंग आना में B.R.S. को हराना है ये तीनों एकसाद मिले हुए है बूलिए मत कंग्रेस पार्टि को पूरा समर्तन दीजिए यहां पर लहर आ रही है जैसे सुनामी आती है वैसे सुनामी कंग्रेस पार्टि के आने वाली है और पहले यहां आएगी और फिर बिल्नों ने आएगी आखरी बात में आपसे कहना चाहता हूँ B.J.P. के लोग पिछ़णों की बात करते है O.B.C. की बात करते है B.R.S. के लोग O.B.C. की बात करते है मैं इनसे पूछता हूँ अगर आप OBC को इतना चाहते हो तो आपने कास सेंसस का जो डेटा है जो कॉंगरेस पार्टी ने कास सेंसस किया था जाती जन्गरना की थी उसका डेटा आपने देश को क्यों नहीं दिखाया जैसे ही हमारी यहां सरकार आएगी आप लिख के रख लो कलेगाना में कांगरेस पार्टी जाती जन्गरना करवाएगी कास सेंसस यहां हम करवाएंगे और उसके बाद दिल्ली में जैसे ही हम चुनाओ जीतेंगे वैसे हम दिल्ली में काश सेंसर्स करवाएंगे और OBC की सच्ची जो शक्ति है OBC को हम उनकी सच्ची सच्ची शक्ति दिखाएंगे भाई और बेनो आप यहाँ आई आपने अभी मेरे साथ पधियात्रा चली गिल से मैं आपका धन्यवाद करना चाहता हूँ दिल्ली में दिल्ली में मैंने आप से कहा मेरा परिवारिक रिष्टा है राजनेतिक रिष्टा नहीं है आप दूसरों से राजनेतिक रिष्टा रखो मेरा आप से परिवारिक रिष्टा है जब भी तेलंगानों को सुनीजीए जब भी तेलंगानों को राहुल गांदी की जरूरत होगी मैं आपका सिपाई दिल्ली में बैठा हूँ जब भी आपका मेरी जरूरत होगी मैं एक मिनट में हाजर हो जाँगा जो भी आप काम मुझसे पूछोगे दिल से मैं आपका काम करूँगा बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जैहिं